नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका DAILY NIFTY ANALYSIS पर। मेरा नाम है चिराग और यहाँ पे हम इस चैनल पर Nifty बैंक Nifty के ELLIOTT WAVE के बेसिस पर एनालिसिस करते हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड है तो चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा। Nifty में हमने पिछले वीडियो में 30 मिनट चार्ट में समझा था, यहाँ से जो डिक्लाइन है वहाँ से ये ए और वन और ये एक एबीसी डिक्लाइन था, राइट। तो एक इरेगुलर करेक्शन की पॉसिबिलिटी बनती थी, ये इम्पल्सिव मूव है। तो अगर ये ए, ये बी और ये वेव सी है इरेगुलर करेक्शन, तो यहाँ से ये 61% को ब्रेक कर देना चाहिए और डिक्लाइन यहाँ से इसके नीचे भी जा सकता है। लेकिन अगर ये इस रेंज में करेक्टिव पैटर्न बनाता है और टाइम स्पेंड करता है तो इस रेंज में से हम बाउंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं और वो कितना हो सकता है, इसका एटलीस्ट 100 टू 123% का बाउंस हमें देखने को मिल सकता है। उसके बाद Nifty में इसी रेंज में हमें कंसोलिडेशन देखने को मिला। लास्ट फ्राइडे को जो है 61% को ब्रेक तो किया, 412 का लो लगाया, लेकिन क्लोजिंग जो है 61% के ऊपर दिया है। अभी आज के वीडियो में अगर हम फिर से Nifty का टू ओवर चार्ट देखें तो यहाँ से जो वेव थ्री शुरू हुआ है वहाँ पे वन टू थ्री कंप्लीट हो चुका है। अगर ये वेव फोर है तो ये फिफ्थ का वन और टू हो सकता है और यहाँ से थ्री फोर और फाइव इस तरीके से ये आगे मूव कर सकता है। लेकिन अगर ये इरेगुलर करेक्शन है जैसा हमने स्टार्टिंग में डिस्कस किया था, तो यहाँ से डिक्लाइन कंटिन्यू भी हो सकता है। लेकिन ये जो डिक्लाइन है थोड़ा सा हमें स्लो लग रहा है, तो उसीलिए थोड़ा कंफ्यूजन है। हम क्या करेंगे, यहाँ से जो डिक्लाइन है उस पर फोकस करेंगे। यहाँ से वेव थ्री जो है उसका रिट्रेसमेंट 38% जो है उसको ये ऑलरेडी ब्रेक करके क्लोजिंग दे चुका है और उसके बाद वहाँ से इस रेंज में आया है। 23% के ऊपर ये नहीं ट्रेड कर पाया है। जनरली इसके ऊपर ट्रेड करने लगता है तो फिर से पॉजिटिव हो जाता है, लेकिन यहाँ से फिर से हमें एक डिक्लाइन देखने को मिला है। तो हम क्या करेंगे, ये जो पैटर्न है उसको स्मॉलर टाइम फ्रेम में देखेंगे। यहाँ पे अगर हम देखें तो ये Nifty का 30 मिनट चार्ट है। 30 मिनट चार्ट में अगर हम देखें तो कोई चेंजेस नहीं है, जैसा हमने स्टार्टिंग में डिस्कस किया। ये ए और वन, ये हो सकता है इरेगुलर करेक्शन। अगर ऐसा है बी और टू, तो यहाँ से फिर डिक्लाइन जो है वो कंटिन्यू होना चाहिए। लेकिन अगर ये कोई करेक्टिव पैटर्न है जो हम आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे, कोई कर, डबल जिगजैग टाइप का करेक्शन है, तो फिर ये वेव फाइव का वन हो सकता है और ये जो है टू, और उसके बाद यहाँ से शार्प बाउंस मिल सकता है। लेकिन यहाँ पे अपसाइड ब्रेक इवन पॉइंट कौन सा होगा, डाउनसाइड ब्रेक इवन तो हमारे पास ऑलरेडी है, इसके नीचे ट्रेड करता है तो नेगेटिव और उसी के आसपास क्लोजिंग भी दिया है। तो हमें अपसाइड ब्रेक इवन पॉइंट कौन सा है वो फाइंड आउट करना है। उसके लिए ये जो पैटर्न है, यहाँ से जो बाउंस है उसको भी हम स्मॉलर टाइम फ्रेम में देखेंगे। यहाँ पे अगर हम देखें तो ये ए और वन, ये बी और टू, ये डाउन साइड ब्रेक इवन पॉइंट है और ये जो है उसका अगर हम रिट्रेसमेंट निकालें इस डिक्लाइन का तो 38 परसेंट आ रहा है 19,501। ये जो है अपसाइड ब्रेक इवन पॉइंट है, इसके ऊपर ट्रेड करता है तो फिर से ये पॉजिटिव बन सकता है, अदरवाइज ये रेजिस्टेंस रेंज है, इस रेंज को अगर ये ऊपर की तरफ ब्रेक नहीं कर पाता है तो यहाँ से डिक्लाइन जो है फिर से कंटिन्यू कर सकता है। यहाँ पे मैं आपको दोनों सिनेरियो इसीलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि ये पैटर्न जो है थोड़ा हमें कंफ्यूजिंग लग रहा है, आगे इरेगुलर करेक्शन की भी पॉसिबिलिटी है। मान लीजिए कि ये जो डिक्लाइन है ये भी अगर हमें क्लियर इंपल्स लगता, यहाँ से डिक्लाइन जो है ये अगर हमें one two three four five type का लगता तो भी हम क्लियरली बोलते कि यहाँ पे करेक्टिव बाउंस जब भी होगा वहाँ पे आप शॉर्ट का प्लान कर सकते हैं, बाय का प्लान नहीं करना चाहिए। लेकिन यहाँ पे क्या है, ये डिक्लाइन जो है ये करेक्टिव टाइप का भी लग रहा है, इसीलिए कंफ्यूजन है। इसलिए मैं यहाँ पे लेवल्स पे फोकस कर रहा हूँ, इसके नीचे नेगेटिव और इसके ऊपर ट्रेड करता है तो पॉजिटिव, और ये ए और वन है तो यहाँ से अगर बाउंस करता है प्रेजेंट लेवल से तो ये अभी के लिए रेंज आ रही है 100 टू 123 परसेंट की। इस रेंज में भी हमें बाउंस देखने को मिल सकता है। पहले हमें इस रेंज में किस तरीके से बिहेव करता है वो देखना होगा, राइट। इसके नीचे ट्रेड करता है या इसके ऊपर, उस पर डिपेंड करेगा कि कहाँ तक ये जाएगा। बैंक Nifty की अगर हम बात करें तो ये बैंक Nifty का डेली चार्ट है। डेली चार्ट में यहाँ से जो वेव फाइव शुरू हुआ है वहाँ पे प्रोजेक्शन की बात करें तो 38 और 61 परसेंट की रेंज में ऑलरेडी ये बाउंस कर चुका है। ये वेव फाइव का इंटरनल स्ट्रक्चर देखें तो ये वन टू थ्री फोर और यहाँ से जो वेव फाइव शुरू हुआ है ये वाला वेव फाइव वो भी 38 और 61 परसेंट दोनों ही अचीव कर चुका है। फिर यहाँ से जो वेव फाइव शुरू हुआ है वहाँ पे भी वन टू थ्री और फोर और ये जो वेव फाइव है वो भी 38 और 61 परसेंट की रेंज में आ चुका है। यहाँ से जो वेव फाइव है वहाँ पे भी वन टू थ्री फोर और ये जो वेव फाइव है वो भी 61 परसेंट को अचीव कर चुका है। हालांकि वहाँ पे हमें एक डिक्लाइन भी देखने को मिल चुका है, जैसे हमने बात की थी पिछले कुछ सेशंस में कि ये दोनों इमीडिएट टारगेट हो सकते हैं और वो दोनों ही अचीव हो चुके हैं। मतलब यहाँ से डेली चार्ट में यहाँ से 32,155 से जो बाउंस है वहाँ से लेके स्मॉलर टाइम फ्रेम में सभी वेव फाइव हमें कंप्लीट लग रहा है। तो हम मान सकते हैं कि यहाँ पे जो है एक टॉप बन चुका है और अभी हमारा फोकस क्या होना चाहिए, यहाँ से जो डिक्लाइन है उस पर ही हमारा फोकस होना चाहिए। 46,369 से जो डिक्लाइन है उसको अगर हम देखें स्मॉलर टाइम फ्रेम में तो ये जो डिक्लाइन है यहाँ पे हमने काउंटिंग ऑलरेडी दिया हुआ था, ये वन इरेगुलर टू थ्री फोर और फाइव, तो यहाँ पे एक ए और वन कंप्लीट हुआ है और यहाँ पे बी और टू। सी और थ्री का अगर हम प्रोजेक्शन निकाले तो नॉर्मल प्रोजेक्शन रेंज में ये ऑलरेडी आ चुका है, 161 परसेंट अभी भी अचीव नहीं हुआ है, राइट। तो ये सी और थ्री का जो रिसेंट लो है उसका अगर हम रिट्रेसमेंट निकाले 23 टू 38 परसेंट, वो इमीडिएट रेजिस्टेंस रेंज है बैंक Nifty के लिए 44,513 से लेके 44,755। ये रेजिस्टेंस रेंज है और 44,755 के ऊपर ट्रेड करता है तो यहाँ से ये पॉजिटिव बन सकता है। अभी के लिए हम यही मान सकते हैं कि सी और थ्री या तो यहाँ पे पूरा हो चुका है या फिर इसके आसपास पूरा होगा, राइट। तो अगर यहाँ पे नया लो बनाता है तो हमें ये रिट्रेसमेंट जो हमने निकाली है वो शिफ्ट करती जानी है, राइट। और वो रिट्रेसमेंट रेंज में किस तरीके से बाउंस करता है, करेक्टिव या इम्पल्सिव शार्प बाउंस, उस पर आने वाला मूव जो है वो डिपेंड करेगा। फ्रेंड्स, अगर आप में से कोई ELLIOTT WAVE सीख रहा है या सीखने में इंटरेस्टेड है तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रिकॉर्डेड वीडियो कोर्स और टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, उसको चेक करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।